ओम शांति। आज 2 मार्च 2022 है। आज के Slogan में विशेष रूप से यह बताया गया है कि निर्माणता क्या है और निर्माणता का फल क्या है। आइए सुनते हैं आज का Slogan. निर्माणता की विशेषता को धारण कर लो तो सफलता मिलती रहेगी। महानता की निशानी है निर्माणता। जितना हम निर्माण रहते हैं उतना सबके दिलों में स्वतः ही महान बनते जाते हैं। अर्थात निर्माणता जो है वो बीज है और महानता उसका फल है। तो हम निर्माण रूपी बीज को बोएंगे तो सबके दिलों में महानता का फल फलते जाएंगे। तो निर्माणता एक विशेषता है, लेकिन उसमें भी तीन विशेषताएं विशेष रूप से समाहित है, जिसको हम धारण करेंगे तो हमारे जीवन में सफलता की प्राप्ति स्वतः और सहज होती जाएगी। तो पहली विशेषता निर्माणता की है योग्यता। जितना आत्मा निर्माण बनती जाती है उनके अंदर अनेक योग्यताएं आती जाती हैं, क्योंकि हम योग्यता को अपने अंदर तब ला पाते हैं जब हम निर्माण बन करके सीखने की जो वृत्ति है उसको अपने अंदर धारण करते हैं। तो सीखने की वृत्ति निर्माणता से आती है और उससे योग्यताएं हमारे अंदर बढ़ती जाती हैं। दूसरी विशेषता है निर्माणता की, वो है सम्मान देना और सम्मान लेने की विशेषता, क्योंकि निर्माणता का अर्थ ही है निरहंकारिता। जो व्यक्ति निरहंकारी है, अर्थात मैंपन मेरेपन रूपी अहंकार नहीं है, वे सर्व को सम्मान भी देते हैं और सर्व से सम्मान लेने की कला स्वतः उनके अंदर आ जाती है। उनकी वाणी से, संबंध संपर्क से लोगों को सम्मान का अनुभव होने लगता है। तो निर्माणता से हम दूसरों को सम्मान भी दे पाते हैं और दूसरों से सम्मान भी ले पाते हैं। तीसरी विशेषता है समाना। निर्माणता की तीसरी विशेषता समाना। समाना माना एक्सेप्टेंस। कोई भी व्यक्ति के जो संबंध संपर्क में आते हैं, कोई भी व्यक्ति चाहे वो कैसे भी हो, उनके गुण अवगुण को देखते हुए उनके अवगुणों को समा करके गुणों को महत्व दे करके चलना, ये है समाने का गुण।
और इसी प्रकार से एक दूसरे को एडजस्ट करने की जो शक्ति है वो निर्माणता से ही आती है। जब ये तीनों ही विशेषताएं निर्माणता की, योग्यताएं अर्थात लर्निंग नेचर, दूसरा सम्मान देना लेना और तीसरा एक्सेप्टेंस समाना, जब तीनों ही विशेषताओं को हम धारण कर लेते हैं तो सहज ही जीवन में सफलता की प्राप्ति हो जाती है, क्योंकि ये तीनों ही बातें हम प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत ज़रूरी महसूस करते हैं। तो हम आज के दिन इस बात पर फोकस करें, निर्माणता के गुण और उनकी तीन विशेषताएं, और अपने जीवन में सफलता का अनुभव करते रहें। ओम शांति।